नमस्कार, देशच आउशदी के नए एपिसोड में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे सर्वसुलब अमरूत की अमरूत का पकाव़ा फल सर्वत्र प्रचुर मातरा में खाया जाता है और सबी लोगों को अत्यंत प्रेवि होता है इसके बीच स्वास्त के लिए अच्छे नहीं होते इसका पकाव़ा फल भूक बढ़ाता है पाचन क्रिया भी ठीक करता है इसके कच्चे फल का चून एक से तीन ग्राम की मात्रा में उबाल कर समान नताप पर लाए हुए जल के साथ डायरिया में देने से लाब मिलता है कच्चे फल का चून पानी में राद बर भिगो कर सुबर चान कर पीने से मदूमे में बार बार लगने वाली प्यास में शांती मिलती है अमरूत की जड़ की चाल का काड़ा बालक और बालिकाओं में होने वाले दस्त में अत्यंत लाब देता है कड़ा बनाने के लिए लगबक 50 ग्राम मूल चाल को आदा लीटर पानी में आदा रहने तक उबाले और उसको 1-2 चमच यानि 5-10 ml की मातरा में देने से अत्यंत लाब मिलता है साथी उल्टी और दस्त को ठीक करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है अमरूत के पत्तों के काड़े में बैठने से अतात हौट शिट्स बात लेने से बच्चों में काच के बाहर आने की समस्या यानि रेक्टल प्रोलैप्स में बहुत आराम मिलता है यदि कहीं घाव हो गया हो तो अमरूत के काड़े से इसे दोने से शीग्र घाव भरता है साफ पट्टी से घाव पर बांदने से इसका शीगर रोपन होता है यानि घाव जल्दी भरता है इसके पके हुए फल को बाल कर जैली बनाए जाती है जो कि कब्स के लिए एक मुफीत दवा है यह हिरदे रोगों के लिए भी लापकारी है इसे एक से दो चम्मच की मात्रा में अब जानते हैं कि अम्रूत की जैली कैसे बनाए जाती है इसके लिए पहले कुछ सामिग्री इखटा कर लें जैसे आदा किलो पका हुए अम्रूत एक कप पानी एक कप मिश्री एक चम्मच निबू का रस चाने की छन्नी पकाने के लिए प्रेशर कूकर आलू का बूरता ब भूले उसके चोटे-चोटे टुकडे कर लें पानी डालकर प्रेशर कुकर में चड़ा दें एक सीटी आने पर फ्लेम बन्त करें चार से पांच सीटी आ जाये तब जब प्रेशर कूकर खुल जाये तब चोका बनाने वाली कल्ची से अम्रूत को अच्छे से महेश करें फि तब रस निकाल लें तब उसको मिश्री मिलाकर मंद आच पर गाड़ा होने तक पकाएं इसे तश्तरी पर डाल कर देखें यदि मिश्रण ना हिले तब समझें कि जैली को जमाने का समय हो गया है इस मिश्रण को साफ के हुए सुखे काच के पातर में डाल दें पूरा ठंडा ह होने के तुरंत पहले न्यूबू का रस मिलाएं और जैली जमने का इंतजार करें जब तयार हो जाए तब ढकन से उसको ढक कर संग्रहीत करें अब कच्छे अम्रूत का जो चून बनाते हैं वो समझे कि कैसे बनाया जाता है इसके लिए अम्रूत को अच्छे से धोलें और में सुखा लें जब अम्रूत सूख कर कठेन हो जाए तब उसको कूट कर चली से चान कर चून को संग्रहीत करें अम्रूत के पत्ते की जो पुल्टे से वह कैसे बनाया जाती है उसको समझ लेते हैं जितना भी बड़ा घावों उस हिसाफ से पत्ते दोकर सिल बट्टी पर म जानकरी बहुत फाइदेमन साबित होगी हमें सदैव दिन चरिया रिदू चरिया आहार वहार के निमों का पालन करना चाहिए पर यदी रोग प्रबल हो तो कुशल वैद की देख देख में चिकित्सा करें धन्यवाद नहीं सुपल प्रबल प्रबला स्यों करेंबल वैद की देख झाहिए झाहिए झाल